ब्रेक कैलीपर को हाथ से हिलाकर इसका ठीक से काम करना और फ्रीली चलना चेक करें। स्टील पाइप, होजेज और जॉइंट्स को किसी डैमेज, क्रैक और बैलास्ट के टकराने को विजुअली चेक करें। नौ, सभी ऑक्सिलरी रिजर्वायर्स को खाली कर दें। नमस्ते साथियों, रेल बंधु चैनल में आपका स्वागत है। आज हम LHB कोचों के रखरखाव के विभिन्न SCHEDULE पर एक महत्वपूर्ण चर्चा करने जा रहे हैं। इन कोचों को सुरक्षित और कुशलता से चलाने के लिए समय समय पर निर्धारित जांच और मरम्मत की प्रक्रिया को समझना अत्यंत आवश्यक है। इस वीडियो में हम LHB maintenance manual CAMTECH के लेटेस्ट वर्जन के अनुसार LHB कोचों के सभी डिपो SCHEDULE और Shop SCHEDULE के बारे में विस्तार से जानकारी प्राप्त करेंगे। हम जानेंगे कि कैसे इन SCHEDULE का पालन करके हम इन कोचों को सुरक्षित और कुशलता से चला सकते हैं और यात्रियों की सुरक्षा और सुविधा को सुनिश्चित कर सकते हैं। तो आइए शुरू करें और LHB कोचों के रखरखाव के बारे में जानकारी प्राप्त करें। इस वीडियो को देखने के बाद आप इन कोचों के रखरखाव के बारे में ज़्यादा जानकार होंगे और अपने ज्ञान को बढ़ाने में मदद मिलेगी। जो SCHEDULE किए जाने हैं इस प्रकार हैं। Coaching depot schedule in rake formation. Schedule D one her trip साप्ताहिक। Schedule D two monthly plus minus three दिन। Schedule D three half yearly plus minus fifteen दिन। Shop schedule. Shop schedule one single coach 18 महीने जोड़ 30 दिन या 6 लाख किलोमीटर जो भी पहले हो। Shop schedule two dismounted head only from coach and disassemble 36 महीने या 12 लाख किलोमीटर जो भी पहले हो। Shop schedule three dismounted from coach and disassembled बहत्तर महीने या 24 लाख किलोमीटर जो भी पहले हो। शुरू करने से पहले उन सभी साथियों से मेरा अनुरोध है कि जिन्होंने अभी तक रेल बंधु चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें। हम आपको विषय पर सर्वोत्तम ज्ञान प्रदान करने का प्रयास करते हैं। हम सामग्री की सटीकता और गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए कड़ी मेहनत करते हैं। इन वीडियो पर लाइक और प्रेरणा के माध्यम से आपका समर्थन और प्रोत्साहन हमें इसे और भी बेहतर बनाने में मदद कर सकता है। धन्यवाद। अब एक एक करके विस्तार से जानते हैं। Schedule D one every trip या वीकली PRIMARY MAINTENANCE के दौरान। Schedule D one के दौरान जिन मदों पर ध्यान दिया जाएगा वह इस प्रकार है। कोच एक, कोच को बाहर और अंदर दोनों तरफ से धोया जाना चाहिए। दो, सभी कोचों को धोने के बाद कोचों के कोनों और दरारों में कीटाणुनाशक का छिड़काव किया जाना चाहिए। तीन, कोच और शौचालय में उपलब्ध डस्टबिन की जांच की जानी चाहिए। यदि वे एफआरपी के हों तो उन्हें एसएस के डस्टबिन से बदला जाना चाहिए। कोच।
एक, किसी भी डैमेज के लिए बॉडी पैनल एंड वॉल की जांच करें। दो, डेस्टिनेशन बोर्ड ब्रैकेट का निरीक्षण करें। डैमेज या गायब होने के लिए विंडो ग्लास व विंडो बार्स और रबर सीलिंग का निरीक्षण करें। तीन, काम करने या क्षतिग्रस्त होने के लिए बॉडी साइड डोर्स की जांच करें। चार, क्षतिग्रस्त या गायब होने के लिए डोर हैंडल का निरीक्षण करें। पाँच, क्षतिग्रस्त या गायब होने के लिए वेस्टिबुल और उसके रबर फिटिंग का निरीक्षण करें, यदि आवश्यक हो तो मरम्मत करें। छह, संचालन में आसानी, क्षति या कमी के लिए vestibule fall plate, mounting bracket, pin और लॉक लीवर की जांच करें। बॉडी फ्रेम और बोल्स्टर असेंबली। एक, लॉन्गिट्यूडनल बीम, क्रॉस बीम और बोल्स्टर को क्रैक, डैमेज और जंग के लिए विजुअल चेक करें। दो, brake support, dumper support, traction centre support और एंटी रोल बार सपोर्ट को क्रैक, डैमेज और जंग के लिए विजुअल चेक करें। तीन, बॉगी बोल्स्टर सब असेंबली और ब्रैकेट्स को क्रैक, डैमेज और जंग के लिए विजुअल चेक करें। चार, बोगियों में असामान्य रूप से कम कंट्रोल आर्म लग क्लियरेंस के लिए विजुअल जांच करें, जो कॉयल स्प्रिंग विफलता का स्पष्ट संकेत हो सकता है। पाँच, PRIMARY MAINTENANCE के दौरान हर TRIP SCHEDULE पर bogie frame की धुलाई की जानी चाहिए। ब्रेक इक्विपमेंट्स, एयर प्रेशर लगाने से पहले ब्रेक उपकरणों की जांच। एक, ब्रेक सिलेंडर, ब्रेक कैलिपर में किसी प्रकार की डैमेज, क्रैक और जंग की विजुअल जांच करें और इसमें किसी बाहरी मटेरियल के फंसे होने को विजुअली चेक करें। दो, ब्रेक कैलिपर को हाथ से हिलाकर इसका ठीक से काम करना और फ्रीली चलना चेक करें। तीन, revised instruction, brake lever, pin व बुश और चलने वाले सभी हिस्सों को चेक करें ताकि ब्रेक कैलिपर का आसानी से चलना सुनिश्चित हो सके। ब्रेक डिस्क पर तेल एक भी बूंद नहीं होनी चाहिए। चार, ब्रेक डिस्क की फिक्सिंग को विजुअल चेक करें। Note, brake caliper units are provided with self-lubricating bushes in certain locations and as such no oiling lubrication may be required at those locations. पाँच, एक्सल पर ब्रेक डिस्क के खिसकने की विजुअल जांच करें। छह, डैमेज, क्रैक, फ्रैक्चर और घिसावट के लिए ब्रेक डिस्क की जांच करें। नोट, यदि घिसावट निर्धारित सीमा से ज्यादा हो तो डिस्क का बदलना आवश्यक है। सात, वेरीफाई करें कि पैड और डिस्क सरफेस के बीच क्लियरेंस एक से डेढ़ एम एम है। ब्रेक पैड के घिसे होने या डैमेज होने और इसमें किसी बाहरी मटेरियल के फंसे होने को विजुअली चेक करें। ब्रेक होल्डर में ब्रेक पैड्स की प्ले चेक करें और इसके घिसने को देखें। नोट, घिसे हुए ब्रेक पैड को पूरे सेट में चेंज करना आवश्यक है। आठ, स्टील पाइप, होजेज और जॉइंट्स को किसी डैमेज, क्रैक और बैलास्ट के टकराने को विजुअली चेक करें। नौ, सभी ऑक्सिलरी रिजर्वायर्स को खाली कर दें। दस, ब्रेक सिलेंडर के ब्रीदर प्लग को उसकी कंडीशन के अनुसार खोलकर अच्छी तरह से साफ कर दें।
एयर प्रेशर लगाने के बाद ब्रेक इक्विपमेंट की जांच। एक एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट के अनुसार एयर ब्रेक रैक टेस्ट करें। दो, सभी एयर पाइप्स और जॉइंट्स की जांच करें कि किसी प्रकार की हवा निकलने की आवाज तो नहीं आ रही है। यदि ऐसा है तो शॉप सॉल्यूशन लगाकर लीकेज चेक करें और इसे ठीक करें। तीन, ब्रेक अप्लाई व रिलीज अवस्था के अनुसार ब्रेक कैलिपर्स को हाथ से हिलाकर इसके कार्य प्रणाली की सही से जांच करें। चार, पैसेंजर इमरजेंसी वॉल्व व पुल बॉक्स यानी एसीपी को ऑपरेट करके देखें। इसमें किसी प्रकार की लीकेज की जांच करें और इसका प्रॉपर रिसेट होना सुनिश्चित करें। पावर कार में हैंड ब्रेक की जांच करना। वन, डैमेज क्रैक, टूटना, मुड़ना व कोरोजन के लिए सभी हैंड ब्रेक इक्विपमेंट की विजुअल जांच करें। दो, ढीलेपन या किसी कंपोनेंट के मिसिंग के लिए इसके सभी फिक्सिंग की विजुअल जांच करें। यदि ऐसा मिलता है तो इसे बदल दें या अच्छी तरह टाइट कर दें। तीन, हैंड ब्रेक व्हील घुमाकर इसकी प्रॉपर वर्किंग को चेक करें। सभी फ्लेक्स बाल केबल अरेंजमेंट आसानी से मूव हो रही है, ब्रेक इंडिकेटर सही काम कर रहे हैं, को चेक करें। चार, ब्रेक कैलिपर्स को हाथ से हिलाकर ब्रेक अप्लाई होना व रिलीज होना सुनिश्चित करें। Wheel slide protection WSP device check करना। एक, सभी ग्राउंडिंग केबल WSP इक्विपमेंट की केबल को विजुअल चेक करें कि कहीं कोई डैमेज या टूटी हुई या मिसिंग ना हो। दो, WSP की फंक्शनिंग को चेक करें, वह निन्यानवे रीडिंग शो करें और स्टेटिक कंडीशन में सभी डंप वॉल्व बजाकर चेक करें। एक्सल बेरिंग इंस्ट्रूमेंट यानी एक्सल बॉक्स की जांच। एक, सभी ग्राउंडिंग केबल WSP इक्विपमेंट की सेंसर केबल को विजुअल चेक करें कि कहीं कोई डैमेज या टूटी हुई या मिसिंग ना हो।
डैमेज, क्रैक और कोरोजन मार्क्स के लिए सभी पार्ट्स जैसे एक्सल कवर प्लेट और कंट्रोल आर्म के ऊपरी हिस्से और निचले हिस्से को विजुअल चेक करें।
WSP उपकरण की कार्य प्रणाली की जांच करें और वेरीफाई करें कि सेंसर लीड से WSP डायग्नोस्टिक पैनल पर ठीक से संकेत मिल रहे हैं। प्राइमरी और सेकेंडरी सस्पेंशन। एक, क्रैक, डैमेज या कोरोजन ना हो इसके लिए सभी स्प्रिंग्स को विजुअल चेक करें और इसमें कोई बाहरी वस्तु अंदर ना फंसी हो, विजुअल चेक करें। दो,
डैमेज व कोरोजन के लिए bogie frame और बोगी बोल्स्टर के बीच लगी सेफ्टी वायर रोप की जांच करें।
डंपर्स की जांच। एक, डैमेज, क्रैक, टूटा होने या तेल लीक के लिए सभी डैम्पर्स को विजुअल चेक करें। दो, ढीलेपन या किसी गायब कंपोनेंट के लिए सभी फिक्सिंग को विजुअल चेक करें। क्रैक और एजन के लिए सभी रबर कंपोनेंट्स को विजुअल चेक करें। बेयरिंग्स की जांच। एक, हॉट बेरिंग पता लगाने के लिए बेरिंग फीलिंग करें।
रोलिंग इन एग्जामिनेशन के दौरान।
दो, ग्रीस ऊजिंग के लिए बेरिंग की जांच करें।
कंट्रोल आर्म के वीपिंग हॉल से क्रैक, डैमेज और टायर डिफेक्ट्स के लिए व्हील पर निगाहें डालकर चेक करें। व्हील फ्लैंज थिकनेस और प्रोफाइल को व्हील प्रोफाइल गेज के द्वारा चेक करें।
व्हील डिस्क में क्रैक का पता लगाने के लिए डल साउंड के लिए बाल पिन हैमर के साथ अंदर और बाहर से व्हील डिस्क को टैप करें। तीन, क्रैक और कोरोजन के संकेत के लिए एक्सल को विजुअल चेक करें।
कंट्रोल आर्म की जांच।
ढीलेपन और या गायब कंपोनेंट्स के लिए सभी फिक्सिंग पर निगाहें डालकर चेक करें। डैमेज, क्रैक या कोरोजन के लिए कंट्रोल आर्म के सभी पार्ट्स पर निगाहें डालकर चेक करें। किसी भी प्रकार के क्रैक, डैमेज और एजन दिखने के लिए रबर जॉइंट की जांच करें।
एक bogie frame के कंट्रोल आर्म सपोर्ट ब्रैकेट और control arm rubber pivot bush की पिन के ऊपर तथा पिन और लॉकिंग ब्लॉक के बीच क्लियरेंस को विजुअल चेक करें। इसमें कोई भी गैप नहीं होना चाहिए। Ref R D S O L no S V FIA dated three point four दो हज़ार चौबीस। एंटी रोल बार असेंबली की जांच तारा। एक क्रैक, डैमेज और कोरोजन के लिए एंटी रोल बार, लिंक और ब्रैकेट को विजुअल चेक करें। दो क्रैक, डैमेज और एजेंट के लिए सभी रबर कंपोनेंट्स को विजुअल चेक करें। तीन एंटी रोल बार से ग्रीस निकलने की विजुअल चेक करें जिसके परिणाम स्वरूप बेरिंग फेलियर हो सकता है। चार ढीलेपन या गायब फिटिंग के लिए सभी फिक्सिंग को विजुअल चेक करें। ट्रैक्शन सेंटर की जांच। एक क्रैक, डैमेज और कोरोजन के लिए सभी ट्रैक्शन सेंटर लीवर और रोड को विजुअल चेक करें। यह असेंबली फ्रीली मूव करनी चाहिए, चेक करें और इसमें कोई भी बाहरी वस्तु फंसी हुई ना हो, चेक कर ले। दो ढीलेपन के लिए सभी फिक्सिंग को विजुअल चेक करें। तीन क्रैक या डैमेज के लिए सभी रबर जॉइंट्स को विजुअल चेक करें। रोटेशन लिमिटर की जांच। एक रोटेशन लिमिटर के सभी कंपोनेंट को विजुअल चेक करें। रबर और रबर मेटल बॉन्डेड पार्ट्स की जांच। एक क्रैक, डैमेज और एजेंट के लिए रबर और रबर मेटल बॉन्डेड पार्ट्स के सभी भागों को विजुअल चेक करें। ड्रॉ और बफिंग गियर, कपलर असेंबली। एक किसी भी डैमेज के लिए कपलर हेड को विजुअली चेक करें। टू किसी भी डैमेज के लिए नकल का निरीक्षण करें। तीन किसी भी डैमेज या ढीलेपन के लिए कपलर ऑपरेटिंग मैकेनिज्म और दी गई टर्सरी लॉक पिन अरेंजमेंट को चेक करें। फोर उचित कपलन सुनिश्चित करने के लिए टेल टेल रिसेस को चेक करें। फाइव दरारें और टूटने के लिए कपलर करियर सपोर्टिंग डिवाइस और उसके स्प्रिंग्स का निरीक्षण करें।
Coupler pin support front carrier plate और ड्राफ्ट गियर सपोर्ट करियर प्लेट के एम सोलह नट बोल्ट के ढीले, टूटे या गायब होने और घिसाव का निरीक्षण करें।
सात यदि टर्सरी लॉक पिन लगाई गई है तो इसकी प्रॉपर लॉकिंग सुनिश्चित करें। रास्ते में सीबीसी से कोई झटका ना लगे इसके लिए मैचिंग सीबीसी गैप में आवश्यकता अनुसार सिम डाल दें। अलग अलग मेक की सीबीसी की पहचान के लिए यह दिखाया गया है। साइड बफर असेंबली कन एक साइड बफर असेंबली की दरारों, डैमेज और या जंग के लिए जांच की जानी चाहिए।
दो, TRIP SCHEDULE के दौरान बफर फिक्सिंग बोल्ट की कसावट, ड्रॉपिंग बफर्स और बफर प्लंजर पर ढीलेपन की जांच करें। तीन, बफर फेस की गंदगी हटाने के लिए स्क्रैपर से रगड़ना चाहिए और क्लीनिंग फ्लूइड का उपयोग करके साफ करना चाहिए। सफाई के बाद फेस प्लेट को पकड़े हुए सीएस के रिवेट्स की स्थिति के लिए बफर की जांच की जानी चाहिए। दरारों और घिसाव की जांच करने के बाद फेस प्लेट पर ग्रेफाइट ग्रीस लगाएं। चार, हेड से बफर का प्रोजेक्शन 650 जोड़ 0-3 मिलीमीटर के भीतर होना चाहिए। संदर्भ OEM maintenance manual. Bio toilet. एक, किसी भी क्रैक या डैमेज के लिए माउंटिंग ब्रैकेट और सेफ्टी वायर रोप की जांच करें। दो, अन्य सब असेंबली की सही होने की जांच करें। तीन, बायो टॉयलेट की दुर्गंध या चोकिंग की जांच करें। Automatic fire and smoke detection alarm system के साथ, यानी VESDA AC कोचों में एक, railway सोर्स से 110 वोल्टेज डीसी पावर सप्लाई की लगातार सप्लाई चेक करें। दो, पैनल को विजुअल चेक करें। पैनल पावर एलईडी और ब्रेक वॉल्व एलईडी ऑन अवस्था में हो। तीन, सभी पार्ट्स जैसे panel, power supply, battery, brake valve, hooter वाली strobe light, electronic voice messenger, smoke sampling points, heat activated sensing points को विजुअल चेक करें। सभी सही से लगे हो और इनमें किसी प्रकार की फिजिकल डैमेज ना हो। Fire suspension system, power car, pantry car में एक, फायर सप्रेशन सिस्टम के नाइट्रोजन सिलेंडर में दबाव की जांच करें। यदि दबाव 150 वर्ग किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर से कम पाया जाता है तो तुरंत आगे के मार्गदर्शन के लिए आपूर्तिकर्ता OEM को सूचित करें। दो, धुआं और हीट को डिटेक्ट करने वाले सिस्टम की फिजिकल कंडीशन की जांच करें। यदि आवश्यक हो तो मुलायम कपड़े से साफ करें। अंडर फ्रेम और रनिंग गियर। एक, किसी भी डैमेज के लिए फ्रेम का दृश्य निरीक्षण करें। दो, स्प्रिंग्स को विजुअल चेक करें। तीन, किसी भी डैमेज के लिए सभी पाइप कार्य और पाइप कनेक्शन केबल की जांच करें। चार, लीक के लिए सभी पाइप कार्य और पाइप कनेक्शन केबल की जांच करें। Hissing sound from compressed air pipe leakage. पाँच, किसी भी बाहरी डैमेज के लिए सेफ्टी ब्रैकेट सहित सभी कंपोनेंट्स की जांच करें। रबर पैड की जांच। एक, क्रैक, डैमेज और जंग के लिए सेंट्रल फ्रेम को विजुअल चेक करें। दो, ढीलेपन के लिए सभी फिक्सिंग को विजुअल चेक करें। ढीले और या गायब फिक्सिंग को नए से बदलें और उन्हें कस लें। एयर स्प्रिंग फीवर। एक, किसी भी डैमेज या लीक के लिए बेलों की जांच करें। दो, लेवलिंग वाल्व और लीवर मैकेनिज्म की जांच करें। तीन, किसी भी लीकेज के लिए एयर पाइपलाइन और कॉक्स की जांच करें। चार, फीवर डिवाइस की कार्यप्रणाली की जांच करें। इंडिकेटर और फीवर डिवाइस की कार्यक्षमता परीक्षण के समय इंडिकेटरों की उचित कार्यप्रणाली सुनिश्चित की जानी चाहिए। नोट एक, PRIMARY MAINTENANCE के दौरान एक रेक में कम से कम एक कोच होना चाहिए और उसी कोच को अगली ट्रिप में तब तक नहीं दोहराया जाना चाहिए जब तक कि रेक में सभी कोच कार्यात्मक परीक्षण के लिए अटेंड न हो जाएं।
नोट दो, प्रत्येक कार्यक्षमता परीक्षण के दौरान एक कोच के विभिन्न एयर स्प्रिंग से हवा निकाली जाएगी ताकि एक कोच के फीबर उपकरणों के चारों कार्यक्षमता परीक्षणों में कोच के सभी चारों एयर स्प्रिंग कवर हो जाएं। पाँच, दृश्य जांच, सामान्य स्थितियां जिसमें कोई बाहरी डैमेज, एयर लीकेज, किसी भी फिटिंग का उल्लंघन आदि शामिल है। छह, एयर स्प्रिंग के 60 और 150 लीटर एयर रिजर्वायर को ड्रेन करें। सात, आइसोलेटिंग कॉक और ड्रेन कॉक की स्थिति की जांच करें। ये क्रमशः चालू और बंद स्थिति में होने चाहिए। आठ, साठ लीटर टैंक को ड्रेन करें। नौ, सामान्य कार्य के लिए फुलाए हुए एयर स्प्रिंग के साथ इंस्टॉलेशन लीवर की जांच, इंस्टॉलेशन लीवर नट और सुरक्षा स्क्रीन नट को कसना, सभी फ्लेक्सिबल होजेज के ब्रैकेट को कसना।
अब आगे की वीडियो में हमारे साथी द्वारा बनाई गई अपर गियर से संबंधित सभी आइटम्स के बारे में जानेंगे।
कॉरिडोर कनेक्शन। एक, किसी भी डैमेज और फॉरेन वस्तुओं, फालतू वस्तुओं के लिए कॉरिडोर कनेक्शन यानी पैसेंजर एरिया में जाने का रास्ते की जांच करें। दो, किसी भी डैमेज और फॉरेन वस्तुओं, फालतू वस्तुओं के लिए वेस्टिब्यूल कनेक्शन की जांच करें। यात्री आवास की आंतरिक सापोर fitting, interior fittings in passenger area. Eight, किसी भी डैमेज के लिए सामान्य दृश्य जांच। दो, कूड़ेदानों और सही अग्निशामक यंत्रों के विनियमन प्रावधान की जांच करें। तीन, hand railing, sliding door, shutter, toilet दरवाजे, वेस्टिब्यूल दरवाजे सही हों, कार्य प्रणाली की जांच करें। चार, बाथरूम शौचालय फिटिंग की विजुअली जांच करें। पांच, पावर कारों के लगेज दरवाजों के ऊपर और नीचे के गाइड rail को साफ करें और गाइड बेयरिंग में ग्रीसिंग करें। छह, सीटों का निरीक्षण करें और पूर्णता की जांच करें। सात, लगेज रैक का निरीक्षण करें और पूर्णता की जांच करें। आठ, हैंड rail फिक्सिंग के फिटमेंट के लिए मैन्युअल रूप से जांचें। नौ, पीवीसी फर्श और चेकर्ड प्लेटों का किसी भी नुकसान के लिए निरीक्षण करें। दस, नोटिस और निर्देशों वाले स्टिकर्स को उनकी कंडीशन और पूर्णता के लिए जांच करें। वाटर सप्लाई सिस्टम बेन, किसी भी लीकेज के लिए टैंक पाइप की जांच करें। दो शॉट सभी टैंक माउंटिंग की जांच करें। पेंट्री वाटर पेंट्री कंस्ट्रक्शन और फिटिंग में किसी भी डैमेज और कमियों की जांच करें। दो, पेंट्री क्षेत्र की जल आपूर्ति और जल निकासी की जांच करें। स्वच्छता उपकरण। एक डॉट शौचालय प्रणाली के कामकाज की जांच करें।
साथियों, आज के अध्याय में बस इतना ही। जल्द हाजिर होंगे अपनी अगली वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो। Thank you for watching.